Congratulations to the Jawan fans. Jawan Becomes Highest Grosser Hindi Film from Bollywood, beats Gadar 2 and Pathaan record. मैं उन दोगले यूट्यूबर जैसा नहीं हूँ मेरे भाई कि अगर को इनको क्या लगा था कि मैं वीडियो ही नहीं बनाऊंगा, तो ऐसा नहीं है भाई। अपना प्रेडिक्शन पठान को लेके था जो गदर टू, टू ने तोड़ा, और अपना प्रेडिक्शन Jawan को लेके भी पहले से ही था, क्योंकि मैं जब भी बोला था अपने आप पूरे वीडियो में मैं क्या बोला था, सिर्फ पठान का रिकॉर्ड तोड़ेगी, पठान का तोड़ेगी गदर टू, और जो कि तोड़ा। और बाद में मैंने जब ग्यारहवें दिन का Collection आया था, आज शायद ये बाईसवां दिन मेरे अकॉर्डिंग आया है, ओके, ये ट्वेंटी सेकेंड डे जस्ट मिनट, हाँ, तो ग्यारहवें दिन पे मैं बोला था कि जो रफ्तार है, हो सकता है कि Jawan सिर्फ साढ़े पाँच सौ करोड़ नहीं बल्कि छः सौ करोड़ भी हिंदी में जा सकती है। अभी छः सौ का थोड़ा मुश्किल है, हो भी सकता है, पर, पर वो स्क्रीन्स कम हुए। पर मैंने ये भी बोला था कि वन पे वन ऑफर गदर टू ने नहीं लाया, देख लेना रेड चिलीज वाले लाएंगे, और इन्होंने लाया और उनको कल फ़ायदा हुआ है। कल का Collection देखो कितना आया है, पूरा बता दूंगा डिटेल। मैं उन टाइप का नहीं हूँ कि भाई सिर्फ एक को ही प्रेस करते रहो, क्योंकि वो लोग जो थे, जो जिन्होंने प्रेडिक्ट किया था कि मैं, मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा, और देख लो नाइनटीन मिनट्स पहले Collection आया है, तो भाई मैं करेक्ट टाइम पे ही दे रहा हूँ वीडियो, ऐसा नहीं कि मैंने बहुत लेट दिया जानबूझ के वगैरह, उस टाइप का बंदा नहीं हूँ मैं। तो भाई देखो कल इसने फाइव पॉइंट एट वन करोड़ कमाया, उसका रीज़न भी बता देता हूँ। वेनसडे को कम चार पॉइंट चार पाँच था, लेकिन थर्सडे को फाइव पॉइंट एट वन करोड़ क्यों आया? क्योंकि ऑब्वियसली गणपति विसर्जन हॉलीडे था, सुबह के और आफ्टरनून के शोज़ तगड़ा गए थे इसके, इवनिंग के और फ्राइडे जो नाइट के शोज़ है वो इतने आ, तगड़ा नहीं भी बोल सकते, पर वो जो वन पे वन ऑफर आया था ये फ़ायदा है, वन पे वन ऑफर का ये फ़ायदा होता है। काश वो जी स्टूडियोज़ और वो अनिल शर्मा वगैरह टाइप के लोगों को ये समझ में आता कि वन पे वन पहले ही ला सकते थे। पठान वालों ने भी वन पे वन ऑफर लाया था, उन लोगों ने भी लाया रेड चिलीज़ वालों ने, लेकिन जी स्टूडियोज़ वालों ने आज तक गदर टू के लिए वन पे वन ऑफर नहीं लाया, उन लोगों ने टू पे टू ऑफर लाया। टू पे टू का कुछ फ़ायदा नहीं रहता है, वन पे वन ऑफर डायरेक्ट एक टिकट फ्री मिल रहा है तुमको, आधे में तुम मूवी देख रहे हो, ये पहले ही करना चाहिए था, जो नहीं कर पाए उसमें क्या है। तो भाई यहाँ पर क्लियर है, हाईएस्ट ग्रॉसर हिंदी फिल्म ये बन चुकी है और ये रुकेगी नहीं, क्योंकि अभी क्या है पाँच सौ पच्चीस पॉइंट पाँच करोड़ का Collection इसका एक्यूरेट हुआ है हिंदी में। अगर मैं सिर्फ और सिर्फ इसकी बात करूँ, क्या बोलते हैं, हिंदी तमिल तेलुगु में, तो पाँच सौ पच्चीस में साठ करोड़ ऐड कर लो, five eighty five, five eighty three crore, fifty eight crore है भा-, आ, ये तमिल तेलुगु का, तो फाइव एटी थ्री करोड़ मतलब ये भारत में हिंदी तमिल तेलुगु अगले चार दिनों में सब कुछ मिला के छः करोड़ भी हो जाए, छः सौ करोड़ भी हो जाएगा। वर्ल्ड वाइड की भी बात करना है तो एक्चुअली ये रेड चिलीज वालों ने पोस्टर देना चाहिए था, उन लोगों ने अभी भी पोस्टर नहीं दिया है।
एक हज़ार साठ करोड़ के ऊपर या फिर एक हज़ार पचास करोड़ तो कहीं नहीं गए, गए होंगे, पर एक्चुअली ये लोग पोस्टर देंगे तो ही मैं थंबनेल चिपका पाऊँगा, वरना पोस्टर, वरना मैं एक अंदाज़ा दे देता हूँ कि वर्ल्ड वाइड भी कितना हुआ है, जस्ट मिनट। लेकिन बेवजह किसी को जज करने से पहले ये मत बोलो भाई कि मैं Collection नहीं दे रहा हूँ ये वो। मैंने पहले भी बोला था, कल याद कर लो, Jawan के एक ही वीडियो ऑफिशियल बनाया करूँगा रोज़। तो भाई बन, बना रहा हूँ और वो भी Collection आने के बाद बना रहा हूँ, फेकूगिरी तो नहीं कर रहा हूँ ना। तो भाई देख लो, वर्ल्ड वाइड देख लो कितना हुआ है। वो पोस्टर देना चाहिए यार, रेड चिलीज वाले नहीं दे रहे तो क्या करे। सॉरी एक हज़ार पचास नहीं, एक हज़ार पैंतीस से लेके एक हज़ार चालीस करोड़ का पोस्टर आना चाहिए। मे बी देखते हैं ओवरसीज़ से कितना आया वो समझ में नहीं आ रहा है। और रेड चिलीज वालों ने भी ये करना नहीं चाहिए, दो दो तीन तीन दिन बाद वो पोस्टर दे रहे हैं। एक्चुअली मुझे लगता है कि इन्होंने एटलीस्ट दो दो तीन दो दिन बाद तो देना चाहिए। चार चार पाँच पाँच दिन पहले का पोस्टर है, अभी भी वो एक हज़ार चार का है, एक हज़ार चालीस से लेके एक हज़ार पचास करोड़ के रेंज में आया होगा। तो भाई कभी भी किसी को क्रिटिसाइज़ करने से पहले ये भी ये करो और जाके एक बार देख लेना मेरे सारे वीडियो जिनको मुझ पे डाउट है कि मैं सिर्फ पठान की बात किया हूँ, बार बार किया हूँ और करता रहा हूँ, क्योंकि प्रेडिक्शन था मेरा गदर टू के पहले ही दिन कि वो उसको रोक तोड़ के रहेगी। पता नहीं क्यों एक अंदर से फील आया था, पहले से ही था कि गदर टू बनेगी Highest Grosser Hindi Film. मुझे बाद में, क्योंकि Jawan बाद में रिलीज हुई, उसका प्रेडिक्ट करना मुश्किल था, पर पठान को लेकर मैं पहले से बोला था, बहुत लोग हंसे थे और इसीलिए कल क्रिटिसाइज़ करना बनता था। मतलब वो बोलते हैं ना कि पचास दिन चुप था, एक दिन में वो बदला लिया। बदला लेना ज़रूरी भी था, क्योंकि भाई आप लोगों ने क्या बोला था कि पठान का रिकॉर्ड बाकी कोई नहीं तोड़ पाएगा, Jawan ही तोड़ेगा। पर मेरा एनालिसिस गलत नहीं था, बड़े-बड़े यूट्यूबर्स का एनालिसिस गलत था। तो बात वो समझो, बात ये कभी नहीं थी कि Jawan versus Gadar two, Gadar two versus Pathaan ही चल रहा था। यस, तो हाँ, अब यहाँ पे कुछ लोग आएंगे बोलेंगे अरे देखो भाई हमने तो रिकॉर्ड बना लिया, पर मान के चलो अगर टाइगर थ्री आती है और तोड़ देता है, जो कि मुझे लगता है कि अब मैं वो भी प्रेडिक्शन करने को तैयार हूँ कि टाइगर थ्री अगर तगड़ा स्टार्ट मिल जाता है ना, तो भाई वो Jawan का भी रिकॉर्ड तोड़ेगा। तो आप क्या बोलोगे? आप यही बोलोगे ना भाई रिकॉर्ड तो बनते ही टूटने के लिए, तो मैं वही बोलूँगा, तो रिकॉर्ड तो बनते ही टूटने के लिए, ये तो आप बोलोगे। पर जो घमंड था कि भाई पठान का रिकॉर्ड Jawan ही तोड़ेगा बाकी कोई नहीं तोड़ेगा, वो घमंड जो चकनाचूर हुआ, उस बात की खुशी है मुझे कि भारत में ठीक है Jawan टॉप पे रहेगी चलेगी, Jawan is army man, और बाद में गदर टू। हालांकि वो देखते हैं कि टाइगर थ्री तोड़ती है या नहीं, पर आगे चल के टाइगर, पर पठान नहीं है भारत में टॉप पे, वो जो नाम है ना नहीं है टॉप पे, ये मानो ना मानो। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि जो जब तालिबान में अटैक हुआ इतना तगड़ा वाला, वो पठान ऐसे लटके हुए थे और उनको तुम प्रेज करके बोल रहे हो कि भाई कितने बहादुर होते, कैसे बहादुर भाई, भाग के आए थे वो लटके हुए, याद कर लो।
तो बात वही थी कि बेवजह का घमंड वो चकनाचूर करना था भाई। और अगर मैं उस बात को बोलता ना कि नहीं नहीं भाई गदर टू पठान क्या Jawan भी कुछ उखाड़ नहीं पाएगा, ये टाइप का कभी नहीं बोला था मैं, क्योंकि एनालिसिस आदमी ब्लाइंडली नहीं करता हूँ मैं। ये बहुत से यूट्यूबर्स ब्लाइंडली करते हैं, नहीं नहीं भाई कोई नहीं हाथ लगा पाएगा, नहीं नहीं पठान को क्या सिर्फ Jawan ही तोड़ेगा ना। एनालिसिस उस टाइम पे आपका कोई फेवरेट एक्टर नहीं चाहिए जब आप एनालिसिस करते हो। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, पसंद आया वीडियो तो, वरना आपकी मर्जी है। जय हिंद।